RASA International SCHOOL की तरफ से आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है।
प्यारे बच्चों, आज हम क्रिया के अन्य भागों के बारे में, अन्य भेदों के बारे में विचार करेंगे। क्रिया के अन्य भेद। तो देखिए, इससे पहले वाली वीडियो में, इससे पिछली वाली वीडियो में हमने क्रिया के दो प्रकार के बारे में पढ़ा। नंबर एक सकर्मक क्रिया, नंबर दो अकर्मक क्रिया क्या होती हैं। आज हम क्रिया के अन्य भेदों के बारे में अध्ययन करेंगे। रच-, संरचना के आधार पर हमने इससे पहले पढ़ा था कि प्रयोग के आधार पर क्रिया के दो भेद होते हैं, सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया। अब हम पढ़ेंगे संरचना के आधार पर क्रिया के भेद। संरचना के आधार पर सामान्य क्रिया हम पढ़ेंगे पहले सामान्य क्रिया। नंबर एक सामान्य क्रिया, नंबर दो संयुक्त क्रिया। सामान्य क्रिया, इसमें एक ही क्रिया होती है। लड़के ने खाना खाया, खाना हमारी एक ही क्रिया है, खाया। हम दिल्ली जाएँगे, जाएँगे, इसमें हमारी एक ही क्रिया है। इसी तरह से संयुक्त क्रिया, इसमें दो या दो से अधिक क्रियाओं के मेल को, दो या दो से अधिक क्रियाओं के मेल को हम संयुक्त क्रिया कहते हैं। इसमें एक मुख्य क्रिया होती है और एक सहायक क्रिया होती है। एक मुख्य क्रिया और एक सहायक क्रिया होती है। जैसे लड़का खाना खाता रहता है, लड़का खाना खाता रहता है, तो इसमें मुख्य क्रिया है हमारी खाता और रहता है हमारी एक सहायक क्रिया है। मुख्य क्रिया यानी कि इसमें दो क्रिया आई, एक खाता एक रहता है, तो दो से अधिक क्रियाओं के मेल को हम संयुक्त क्रिया कहते हैं। इसमें दो क्रिया आ गई, तीन भी आ सकती हैं, चार भी आ सकती हैं, कितनी भी इसमें क्रियाएँ आ सकती हैं। हम दिल्ली जाते रहते हैं, हम दिल्ली जाते रहते हैं, तो जाते मुख्य क्रिया है और रहते हैं ये हमारी सहायक क्रिया है। मुख्य क्रिया है जाते रहना और ये हमारी सहायक क्रिया है। तो इस तरह से संरचना के आधार पर दो ही क्रियाएँ होती हैं, सामान्य क्रिया और संयुक्त क्रिया। अब आगे बढ़ते हैं, आपको समझ में आया होगा। अब देखिए अन्य भेद हमारे आते हैं नाम धातु क्रिया। संरचना के आधार पर अन्य भेद है हमारा नाम धातु क्रिया। देखिए नाम धातु क्रिया, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, नाम धातु से बनने वाली क्रियाएं। संज्ञा, संज्ञा आप जानते हो, किसी व्यक्ति वस्तु के नाम को संज्ञा कहते हैं।
और संज्ञा के स्थान पर जो प्रयोग किया जाता है वो सर्वनाम कहलाता है। और संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता जो बताता है वह हमारा क्या कहलाता है? विशेषण कहलाता है। तो ये सभी हमारी क्या होती है? नाम धातु क्रियाएं। नाम, ये सारे नाम से बनते हैं, नाम है ये सारे, ये व्यक्ति का नाम है, ये उसके स्थान पर प्रयोग किया जाने वाला और ये उसकी विशेषता बताने वाला। देखिए आगे बढ़ते हैं। संज्ञा, संज्ञा, संज्ञा है हमारी हाथ। अब इससे हमारी क्रिया बनेगी, उसने मेरा प्लॉट हत्या लिया। हाथ से हमारा क्या बना? हत्या लिया। हाथ से बना हमारा हत्या लिया। तो उसने मेरा प्लॉट हत्या लिया, तो ये हमारी नाम धातु क्रिया हो गई। सर्वनाम से, सर्वनाम है अपना, उसने मुझे सम्मान के साथ अपनाया, तो अपना से हमारी बनी अपनाया। विशेषण देखिए, विशेषण है हमारा दुबला, और दुबला से बना दुबला गया, दुबला गया है, आजकल बहुत दुबला गया है, वह आजकल बहुत दुबला गया है, वह वह आजकल बहुत दुबला गया है। तो देखिए, यह संज्ञा से हाथ से हत्या बना, सर्वनाम अपना से अपनाया बना, और दुर्बल दुबला से दुबला बना, दुबला से दुबला गया है, जो हमारी क्रिया बनी। आगे देखिए, अब हम पढ़ेंगे प्रेरणार्थक क्रिया। प्रेरणार्थक क्रिया कर्ता के मूल, कर्ता मूल क्रिया को स्वयं ना करके उसे अन्य, अन्य करण, अन्य करण के द्वारा करवाने के लिए प्रेरित करता है। करण, करण कारक, करण कारक का अर्थ होता है से के द्वारा, से का अर्थ आता है किसी के द्वारा कार्य करने पर। तो यहाँ पर जो करता है स्वयं कार्य नहीं करता है, वह उसके लिए दूसरे को प्रेरित करता है, दूसरे के द्वारा कार्य को करवाता है। कोई कार्य स्वयं ना करके वह कार्य दूसरे से करवाता है। जैसे माँ बच्चे को विनीत से पढ़वाती है, माँ बच्चे को विनीत से पढ़वाती है, तो माँ स्वयं बच्चे को नहीं पढ़ाती है, वह किससे पढ़वाती है? विनीत से। वह स्वयं कार्य नहीं कर रही है, स्वयं नहीं पढ़ा रही है, वह किसी के द्वारा पढ़वा रही है। किसके द्वारा? विनीत के द्वारा। तो वह जो मूल क्रिया है स्वयं पढ़ाना, लेकिन वह स्वयं नहीं पढ़ा रही है, वह विनीत के द्वारा पढ़वा रही है। तो यह आती है हमारी प्रेरणार्थक क्रिया। इसकी जो पहचान है वह है कि मूल क्रिया के वा लगाकर प्रेरणार्थक क्रिया बनाई जाती है। मूल क्रिया में क्या लगा देते हैं? वा। ये जो लाल लाल हो रहा है यहाँ पर, तो मूल क्रिया में जब वा लग जाता है तो वहाँ पर हमारी प्रेरणार्थक क्रिया होती है। जैसे आदित्य धोबी से कपड़े धुलवाता है, वाता है।
तो यहाँ पर वह स्वयं कपड़े ना धोकर वह धोबी से कपड़े धुलवा रहा है। तो आदित्य धोबी से कपड़े धुलवाता है। दादाजी पोते से पत्र लिखवाते हैं, वह स्वयं पत्र नहीं लिखते। दादाजी स्वयं पत्र नहीं लिख रहे हैं, वे पोते से से देखो करण कारक, इसका कारक चिन्ह का क्या चिन्ह वो है, कर, करण का, करण कारक का जो विभक्ति चिन्ह है वो क्या है, से। तो यहाँ पर एक पहचान तो ये रहती है कि इसमें से आता है, बीच में से आएगा, जिसके द्वारा कार्य करवा, जो हमारा मुख्य कर्ता है वह किसी अन्य के द्वारा कार्य करवाता है तो वहाँ पर से आएगा। और दूसरी पहचान है कि इसमें वा आता है, इसमें वा आता है। तो ये सारी जो क्रियाएं हैं, प्रेरणार्थक क्रिया जो किसी के द्वारा कार्य करवा रहा है, तो यहाँ जो वा की जो पहचान होती है वा, ये सारी क्रियाएं सकर्मक क्रिया होती हैं। ये कौन सी होती हैं? सकर्मक क्रियाएं। सकर्मक क्रिया कौन सी होती हैं? सकर्मक क्रिया होती हैं ये सारी, जिनमें क्या आता है, क्या जिसमें वा लगा हुआ, मूल क्रिया में वा लग जाता है, ये हमारी सकर्मक क्रिया होती हैं। तो प्रेरणार्थक क्रिया कौन सी होती है? जिसमें कर्ता स्वयं कार्य ना करके किसी के द्वारा करवाता है, और इसमें अंत में क्या लगता है? वा लगता है। देखिए प्रेरणार्थक क्रिया। अब अकर्मक क्रिया के लिए, अकर्मक क्रिया की पहचान क्या होती है? प्रेरणार्थक क्रिया में अकर्मक क्रिया, अकर्मक क्रियाओं के आ प्रत्यय लगाकर भी प्रेरणार्थक क्रिया बनाई जाती हैं। यानी कि जो अकर्मक क्रिया होती हैं उनमें आ लगा दिया जाता है, जिससे वो प्रेरणार्थक क्रिया बनती है। जैसे माँ बच्चे को नौकरानी से जगाती है, सकर्मक क्रिया होगी तो उसमें आएगा जगवाती है, जगवाती है। यहाँ अकर्मक क्रिया है, इसलिए यहाँ देखो माँ स्वयं कार्य नहीं कर रही है, ये ध्यान रखना बच्चों। प्रेरणार्थक क्रिया में क्या होता है कि स्वयं जो हमारा मूल कर्ता होता है वो स्वयं कार्य ना करके किसी और के द्वारा कार्य करवाता है। यहाँ माँ अपने बच्चे को स्वयं ना जगा करके नौकरानी के द्वारा जो जगाती है। अगर जगवाती आता तो हमारा सकर्मक क्रिया होता। माँ बच्चे को नौकरानी से नहलवाती है, नहलाती है, आती या आया है, देखो जो लाल लाल हमारा आ की मात्रा है, यहाँ क्या है, सकर्मक क्रिया आ जाएगी। किसान बेटे से घोड़े को दौड़ाता है, किसान बेटे को दो घोड़े से दौड़ाता है, तो वह किसान खुद ना दौड़ा करके बेटे से घोड़े को दौड़ाता है। तो यहाँ पर आ जाती है हमारी अकर्मक क्रिया, ये हमारी हो जाती है अकर्मक क्रिया।
तो देखिए बच्चों, हमने यहाँ पढ़ा कि यहाँ वा, जिसमें ये वा लग जाता है वहाँ होती है हमारी सकर्मक क्रिया, और जहाँ पर हम आ लगा देते हैं वहाँ हो जाती है हमारी अकर्मक क्रिया। क्या हो जाती है? अकर्मक क्रिया हमारी वहाँ हो जाती है। तो प्रेरणार्थक क्रिया दो प्रकार की हो गई, सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया। सकर्मक क्रिया में वा लगता है और अकर्मक क्रिया में आ लगता है। और इसमें मेन जो मुख्य कार्य है वह मूल कर्ता के द्वारा ना करवा करके किसी अन्य कर्ता के द्वारा करवाया। अब आता है हमारा पूर्वकालिक क्रिया। पूर्वकालिक क्रिया, इस क्रिया में कोई भी कार्य पहले हो जाता है, पहले हो जाता है, फिर उसके बाद दूसरा कार्य होता है। तो जो पहले कार्य हो जाता है इसलिए उसे पूर्वकालिक क्रिया कहते हैं। इसमें क्रिया के अंत में कर जोड़ दिया जाता है। ऐसे में लिंग वचन आदि का कारण पर विकार नहीं आता, के कारण विकार नहीं आता है। लिंग वचन का यानी कि अव्यय, अव्यय हो जाता है, इसमें अव्यय हो जाता है, अविकारी हो जाता है इसमें, क्योंकि इससे लिंग वचन से उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, पूर्वकालिक क्रिया पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। यह शब्द क्रिया की विशेषता इस बताता है, इसलिए इसे क्रिया विशेषण भी कहते हैं। इसे पूर्वकालिक क्रिया भी कह सकते हैं या क्रिया विशेषण भी कह सकते हैं। जैसे खिलाड़ी दौड़कर थक गया, खिलाड़ी दौड़कर थक गया, तो यहाँ जो दौड़कर, तो इसमें कर लगा हुआ है, यहाँ कर लगा हुआ है, दौड़कर थक गया, तो पहली क्रिया होगी हमारी क्या है, थक गया। क्रिया क्या है हमारी, थक गया। लेकिन कैसे थक गया, दौड़कर थक गया। कैसे थका, दौड़कर वह थक गया। तो यहाँ पर हमारी क्या आती है, पूर्वकालिक क्रिया। पहले वह दौड़ा तब वो थका, पहले वो क्या हुआ, दौड़ा, फिर वो थक गया। नंबर दूसरा आता है विजय बोलकर पढ़ता है, बोलकर पढ़ता है, तो यहाँ कर आया हमारा, क्या आया यहाँ, कर आया, बोल कर पढ़ता है, तो बोल कर पढ़ता है, पढ़ता है कैसे पढ़ता है, बोल कर पढ़ता है। तो यहाँ बोल कर ये हमारी पूर्वकालिक क्रिया है, पहली क्रिया ये है। बाद में हमारी बोल, बोलकर, बोलकर एक क्रिया हो गई और दूसरा है पढ़ता है, तो ये हमारी बोलकर हमारी क्रिया हो गई। इसे क्रिया विशेषण भी हम कह सकते हैं क्योंकि ये क्रिया की विशेषता है और क्रिया में अगर आ गई तो ये पूर्वकालिक क्रिया हो गई। इस तरह से आपकी क्रियाएं यहाँ आज समाप्त हो जाती हैं। आप इनका अभ्यास कीजिए।
तो अब हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक कवर करेंगे। तब तक आप इसका अभ्यास कीजिए। धन्यवाद।